Hello guys and welcome back to our YouTube channel. आज मैं आपको पांच स्टॉक्स बताने वाला हूँ Swingtrading के लिए जो नेक्स्ट वीक बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। ये मैं आपको कॉल्स बिल्कुल भी नहीं दे, नहीं दे रहा हूँ। इससे आपको सीखना है कि कौन से सेटअप्स मैं यूज़ करता हूँ, क्या क्राइटेरिया मैं देखता हूँ, जिससे कि आप अलग, अ, मतलब दूसरे स्टॉक्स में भी ये सेटअप अप्लाई करके ले सकते हो। ठीक है, तो ये जो मैं सेटअप आपको बताऊंगा ये सेटअप सीखिए। ठीक है, स्टॉक्स तो आपको हर रोज़ मिल जाएंगे, लेकिन जो सेटअप मैं आपको बता रहा हूँ वो आपको बहुत काम आएगा। तो सबसे पहला जो हमारा स्टॉक है वो है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड जनरल। तो ये स्टॉक में पैटर्न क्या बना है, सबसे पहले हमको पैटर्न फाइंड आउट कैसे करना है। सबसे पहले डेली चार्ट ले लीजिए। यहाँ पे मुझे दिख रहा है एक चैनल ऊपर से बन रहा है, एक चैनल नीचे से बन रहा है, तो ट्रेंड लाइंस बन रही है। ट्रेंड लाइंस को वैलिड कैसे मानना है, सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे, इस ट्रेंड लाइन से था ऊपर चला गया, फिर इस ट्रेंड लाइन पे आया ऊपर चला गया, फिर इस ट्रेंड लाइन पे आया और ऊपर चला गया, फिर इस ट्रेंड लाइन पे आके और स्टीप ऊपर जा रहा है, यानी कि बायर्स अभी और स्ट्रांग हो रहे हैं। अब जब ये नीचे आया तो किस तरह से आया वो हम पहले एनालाइज करते हैं। ठीक है, पैटर्न्स जो मैं बता रहा हूँ, पैटर्न्स बस आपको एक आइडिया आ जाए, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाए, इसलिए मैं आपको पैटर्न बता रहा हूँ। तो इस पैटर्न के अकॉर्डिंग डेली चार्ट पे मैं अगर आपको बताऊंगा तो कितना स्लोली ये नीचे आ रहा है ये आप देख सकते हो। रेंज भी इसकी नैरो हो रही है, देखिए छोटे छोटे कैंडल्स बना बना के नीचे आ रहा है और रेंज अब बहुत इसकी नैरो हो चुकी है। अब अगर यहाँ से निकलता है तो सीधे ये इस तरह का ऊपर का टारगेट आपको दे सकता है ईजिली। स्टॉक का नाम है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड। तो इस स्टॉक को आप वॉच लिस्ट में रख सकते हो, स्टडी कीजिए काम करता है नहीं करता है। और हर स्टॉक में हमारा स्टॉप लॉस रहने वाला है, तो स्टॉप लॉस के बिना हम लोग बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करने वाले। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि होल्ड कर लेंगे, अच्छा है आज नहीं तो कल ऊपर जाएगा, ऐसा कुछ नहीं करना है। कैपिटल को अटकाना नहीं है। लेंगे यहाँ पे इस, इस, इस जोन के आसपास हमारी एंट्री रहेगी और स्टॉप लॉस हमारा रहेगा 1440, छोटा सा स्टॉप लॉस है, उसके अगेंस्ट में हमको वन इस टू थ्री से भी ज़्यादा का टारगेट मिल रहा है। यहाँ पे आप अगर देखोगे one is to three point three का टारगेट हमको मिल रहा है। तो रीजंस क्या क्या है ट्रेड लेने के पीछे, सबसे पहले ये ट्रेंड लाइन है। दूसरा ये जो मैंने जोन बनाया है, इस जोन की जो इंपॉर्टेंस है वो आप देख सकते हो। इस जोन से स्टीप मार्केट पिछली बार लास्ट टाइम 1500 से 1640 तक नॉन स्टॉप 2 से 3 दिन में चला गया था इस जोन पे। अभी फिर से किस जोन पे आया, इसी जोन पे आया और थोड़ा सा, अ, स्मॉल कैंडल्स बना रहा है, यानी कि सेलर्स उतने स्ट्रांग नहीं दिख रहे। और यहाँ पे जो पैटर्न बना है इसको बोलते हैं हम फॉलिंग वेज। आप फॉलिंग वेज आप गूगल पर कर सकते हो, क्यों काम करता है, कैसे काम करता है, ये एक बुलिश पैटर्न माना जाता है। ठीक है, इस तरह से मार्केट छोटा छोटा रेंज बनाता है और फिर बाद में जब ब्रेकआउट देता है सीधे ऊपर निकलता है। तो हम पैटर्न के भरोसे पे ट्रेड नहीं करें, हम पहले एनालाइज किया है कि सेलर्स यहाँ पे वीक है, यहाँ पे सपोर्ट जोन है, यहाँ पे ट्रेंड लाइन है, इसके बेसिस पे हम लोग यहाँ पे ट्रेड ले रहे हैं। और ट्रेंड जो है इसका टोटली अप ट्रेंड में ये स्टॉक चल रहा है। जब भी इस चैनल में आता है इस तरह से मूवमेंट कर रहा है, तो यहाँ पे आया है तो इस तरह का मोमेंटम पॉसिबल है। ये एनालिसिस के बेसिस पे हम लोग देख रहे हैं। नेक्स्ट स्टॉक है ग्राइंडवेल नॉर्टन। अब ग्राइंडवेल नॉर्टन ये मैंने आपको ऑलरेडी यहाँ पे ही दे दिया था जब ये इस, इस लेवल के आसपास था। लास्ट वीक की Swingtrading आप दे सक, देख सकते हो, उसमें मैंने क्लियरली मेंशन किया था। अब इसको हमको क्यों लेना है, सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे एक चैनल है, ठीक है, ये देखिए ये चैनल था, यहाँ से नीचे आया, फिर ऊपर गया, इस चैनल से नीचे आया, फिर जब ये ऊपर गया तो ये जो रेजिस्टेंस जोन है ये आप क्या बन जाएगा, सपोर्ट, सपोर्ट की तरह एक्ट किया, फिर नीचे आया, फिर और ऊपर चला गया। आप देख सकते हो सबसे फर्स्ट टाइम सपोर्ट पे आया, इतना ऊपर गया, नेक्स्ट टाइम सपोर्ट पे आया और ऊपर गया, ठीक है। ये हमको बताता है कि यहाँ पे बायर्स एक्टिव है। तो अभी यहाँ पे लेने के लिए रीज़न चाहिए हमको, तो जो ये रेजिस्टिंग ट्रेंड लाइन थी, ये रेजिस्टेंस है ना, इसको ब्रेकआउट दिया, फिर नीचे आया, फिर इसको रेजिस्टेंस लिया, फिर ऊपर गया, तो इस जो ट्रेंड लाइन है इस पर सपोर्ट ले रहा है, यहाँ से सपोर्ट लेके सीधे ये ब्रेकआउट कर सकता है, क्योंकि अप ट्रेंडिंग स्टॉक है, ब्रेकआउट तो दे चुका है। अब लोग मतलब कुछ लोग वेट करेंगे कि फिर से अगर इस सपोर्ट पे आएगा तो लेंगे, लेकिन स्टॉक कैसा है, अगर इसको सच में ऊपर जाना होगा तो ये सीधे यहाँ से निकल जाएगा। वन एस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड यहाँ पे मैंने सेट करके रखा है। स्टॉप लॉस रहेगा आपका फोर्टीन ट्वेंटी फाइव, छोटा सा स्टॉप लॉस है फोर्टी फोर्टी फाइव पॉइंट्स का। और यहाँ पे टारगेट अगर आप देखोगे तो fifteen thirty six, one S two two आपको एग्जैक्टली यहाँ पे अचीव हो सकता है, ठीक है। पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा है क्योंकि ऊपर जाके ऊपर के लेवल पे यहाँ पे हॉल्ट कर रहा है, तो यहाँ से निकलना इसके लिए ईजी है अगर इसको जाना होगा तो। तो एनालिसिस तो यही कह रहा है, ये, ये जो ट्रेंड लाइन थी जो प्रीवियसली रेजिस्टेंस ले रहा था वो अब सपोर्ट बन चुका है, ठीक है। तो हम लोग कभी भी ब्रेकआउट पे नहीं लेते, जैसे अगर आप यहाँ पे ब्रेकआउट पे लेते, कुछ लोग क्या सोचते हैं ये चैनल बन रहा है और ये चैनल का हो गया ब्रेकआउट, यहाँ पे ले लेते हैं, क्या होता, उनका स्टॉप लॉस एक तो बहुत बड़ा हो जाता, या तो अभी तक उनका स्टॉप लॉस हिट भी हो जाता। तो हमने एक तो यहाँ पे इसको मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया था, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि यहाँ से भी ये जा सकता है। तो जिसने यहाँ पे लिया होगा वो तो होल्ड कर ही सकता है, क्योंकि उसका अभी तक ट्रेलिंग एसएल वो यहाँ पे लगा सकता है फोर्टीन ट्वेंटी फाइव के पास, और जिसने जिसको न्यू एंटर करना है वो यहाँ पे एंट्री कर सकता है छोटे से स्टॉप लॉस में। स्टॉप लॉस हिट होता है, निकल जाएंगे स्ट्रिक्टली, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक है यहाँ पे हिंदुस्तान यूनिलीवर। हिंदुस्तान यूनिलीवर में क्या पैटर्न है, सेम पैटर्न है। इसको हम लोग, क्योंकि बहुत अच्छा अप ट्रेंडिंग में स्टॉक चल रहा है, यहाँ पे आप अगर देखोगे क्लियर कट एक बहुत अप ट्रेंड में स्टॉक चल रहा है। अब इस तरह के अप ट्रेंड स्टॉक में जब भी डिप आता है तो यहाँ पे बायर्स एक्टिव हो जाते हैं। किस तरह से एक्टिव होते हैं उसका हम लोग पहले बैक टेस्टिंग कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे अगर आप देखते हो इस चैनल में नीचे के लेवल से बाइंग आ गया, फिर बाइंग आ गया, फिर सपोर्ट, फिर सपोर्ट, फिर सपोर्ट, फिर ये देखिए, यही मैं आपको बता रहा था। अब सबको जब दिख रहा है कि यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन से बाइंग आ रही है, स्टॉक ने क्या किया, यहाँ पे रिट्रेस तो हुआ लेकिन यहीं से ऊपर चला गया, फिर से रिट्रेस हुआ, यहीं से ऊपर चला गया। तो ग्राइंड वेल नॉर्टन में मैं आपको यही बताने की कोशिश कर रहा था, तो उसको आप देख सकते हो, बाद में स्टडी कर सकते हो। नेक्स्ट ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद ये जो रेजिस्टिंग ट्रेंड लाइन थी, जो इतने उसको साल से आप बोल सकते हो कब से ये रेजिस्टेंस दे रही थी इसको, 2019 से, यहाँ से 19 से इसको रेजिस्टेंस मिल रहा था। अब ब्रेकआउट होने के बाद ये ट्रेंड लाइन जो है ये बन जाएगा अभी सपोर्ट, ठीक है। तो ये यहाँ पे आके हॉल्ट भी कर रहा है, और हॉल्ट भी कर रहा है तो इसका मतलब यहाँ पे सेलर्स अब ज़्यादा वीक, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, ये हमको बताता है। तो एंट्री आपकी होनी चाहिए इस जोन के आसपास, स्टॉप लॉस आपका स्ट्रिक्टली 2580, और एक यहाँ पे सपोर्ट है राउंड लेवल जो 2600 है उसका भी यहाँ पे आपको सपोर्ट मिलेगा। तो स्टॉक अगर इस तरह से आता है तो यहाँ से भी ऊपर जा सकता है। तो आपको लेके रखना है तो लेके रख सकते हो, खुद की स्टडी कीजिए, खुद का एनालिसिस कीजिए, रिस्क मैनेजमेंट के साथ ही फॉलो कीजिए। पूरा पैसा हमको एक ही स्टॉक में डाल के कुछ करना नहीं है, ठीक है।
नेक्स्ट स्टॉक है सिप्ला। अब सिप्ला में अगर हम थोड़ा सा प्रीवियसली बैक टेस्टिंग करते तो किस तरह के सेटअप ये फॉलो कर रहा है ये देखते हैं हम लोग। ऊपर आया, यहाँ पे सपोर्ट लिया, यहाँ पे ऊपर आया, फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया। अब लोगों ने क्या किया होगा, जब उनको इस तरह का दिख गया तो यहाँ पे सभी ने इस तरह का चैनल बना दिया होगा, करेक्ट। अब लोगों ने यानी कि रिटेलर्स ने क्या सोचा होगा, जो भी इन्वेस्टर्स या स्विंग ट्रेडर्स हैं, यहाँ से ऊपर गया था, यहाँ से ऊपर गया था, नेक्स्ट टाइम जब यहाँ पे आएगा तो बाय करेंगे। लेकिन स्टॉक ने क्या किया, यहीं से रिवर्स हो गया थोड़ा सा पहले से। क्यों हुआ रिवर्स, उसके पास उसका अगर हम लोग रीज़न देखेंगे तो यहाँ से एक ट्रेंड लाइन बनती है, है ना। तो ये ट्रेंड लाइन देखिए आप क्लियरली इसने फॉलो किया था। स्टॉक का नेचर स्टॉक वाइज भी डिफरेंस करता है, ठीक है। सेटअप सेम सेम सेटअप आप हर जगह फॉलो नहीं कर सकते, आपको थोड़ा सा नेचर का नॉलेज होना चाहिए, बैक टेस्टिंग का नॉलेज होना चाहिए। यहाँ से ऊपर गया था, यहाँ से ऊपर गया, next time same trend line से ऊपर गया। अब सेम ये ऊपर के लेवल पे फिर से रिपीट कर रहा है। मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा ऐसा ही होगा, लेकिन प्रोबेबिलिटी है, हर चीज़ की यहाँ पे प्रोबेबिलिटी होती है। सेम यहाँ पे ऊपर गया, यहाँ से ऊपर गया, फिर यहाँ से जब ऊपर जा रहा था इसने एक ट्रेंड लाइन फॉर्म की, यहाँ से ऊपर गया, फिर नेक्स्ट टाइम और ज़्यादा ऊपर गया, यानी कि बायर्स और बढ़ गए। अब यहाँ पे आके सेम लेवल पे हॉल्ट कर रहा है, इतने दिन हॉल्ट कर रहा है, ब्रेक करना था तो ये सीधे ब्रेक करता था, और एक बार इसने एक बार ऑलरेडी ट्रैप कर चुका है सेलर्स को। तो इस तरह से हॉल्ट करके अगर ये ऊपर निकलता है तो आपको ये टारगेट देखने के लिए मिल सकता है। स्टॉप लॉस हर जगह हमारा रहने वाला है। यहाँ पे भी और एक चीज़ है, 900 की जो राउंड लेवल है वो साइकोलॉजिकल लेवल, वो भी यहाँ पे इसको डिफेंड कर सकती है। तो ये है इस स्टॉक के पीछे का रीज़न। और कंटिन्यू ये मतलब नीचे ही आ रहा है, रेड कैंडल बना रहा है, एक अच्छी खासी बुलिश कैंडल यहाँ पे बना सकता है, क्योंकि एफ एन ओ स्टॉक्स जो है वो कंटिन्यू एक डायरेक्शन में नहीं जा सकते, क्योंकि फॉर एग्जांपल यहाँ पे किसी ने कॉल शॉर्ट किया है, पुट बाय किया, तो वो लोग स्क्वायर ऑफ करेंगे, है ना, इस तरह की चीज़ें होती है। इसलिए यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट भी आ सकती है, फिर भले ही इसको नीचे जाना होगा या ऊपर जाना होगा बाद में ही डिसाइड करेगा, लेकिन हमारा यहाँ पे टारगेट हिट हो जाएगा जब तक, तो हम लोग निकल जाएंगे। I hope जो सेटअप्स है हर हर स्टॉक में मैंने अलग अलग सेटअप्स आपको बताया, अब आपको देखना है कौन सा सेटअप वर्क करता है कौन सा नहीं करता है, ठीक है। और सेटअप की वजह से मार्केट कभी वर्क नहीं करता, साइकोलॉजी और जो एनालिसिस है, सेंटिमेंटल एनालिसिस करते हैं हम लोग, उसके वजह से मार्केट मूव करता है, ये हमेशा आप लोग याद रखना। और रिटेलर्स जो ब्रेकआउट के पीछे भागते हैं, अगर आप यहाँ पे देखोगे रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस और ये ब्रेकआउट, ब्रेकआउट पे लिया सबने, क्या हुआ, फेल हो गया। कितना भी टेस्ट कर लीजिए ब्रेकआउट फेल होते हैं, आपको कुछ अलग सेटअप्स ढूंढने पड़ेंगे तो ही आपको ईजी हो जाएगा मार्केट में अगर आपको प्रॉफिटेबल रहना है तो। तो बाकी वीडियोस आप देख सकते हो, बहुत नॉलेजेबल कंटेंट, प्रैक्टिकल कंटेंट मैं अपलोड करता रहता हूँ। जो लोग पेड कोर्सेज में सिखाते हैं वो सब कुछ मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर रखा है, तो आप लोग देख सकते हो। Thank you for watching this video guys, see you in the next video. Thank you.